नमस्कार गाजीपुर की दिन भर की सबसे बड़ी पाच खबरों के इस बुरेटेन में आपका स्वागत है। चलिए शुरुवात करते हैं जिले की पहली बड़ी खबर से। पिप लथला, संजरपूर, ठाना आदर्शनगर, नई दिल्ली बताया। इस वमन्द में प्रभारी निरिक्षक उदाराज ने बताया कि लड़की द्वारा बताने पर उसके पिता से मोबाईल द्वारा संपर्क किया गया। पिता ने बताया कि लड़की शुक्रवार की अधर्मिक स्थल और ग्राम पंकञाथ हर्दासपूर कलाक के ढोहरा में हनुआन पर आर्ति की गई। करीब 200 पौदर उपण किया गया। इसके बाद हर्दासपूर में रविदास जी की मूर्ति, रांपूर पतारी में रविदास जी मूर्ति और आमारी मिस्थित संत रवि इस वसर पर किसार मुर्चा के महामंत्री रूद्ध प्रताप सिंग, शैलेश राम, महामंत्री सर्वन सिंग, चंदन राजभर, सरोज मिश्रा, राजेश सोनकर, आशोक यादव आदी मौजूद रहे, अध्यक्षता, मंडल अध्यक्ष, मनोज यादव निकी। विद्ध कर्मचारी संयुक्त संगार्शमिती उत्तर प्रदेश के आवान पर बिजली के नीजी करण के विरोध में शनिवार को भी, जनपद में उपखन डिस्थर पर नौ स्थानों पर शाम 4-5 बे तक विरोध सभा आयोजित कर विरोध प्रदर्शम किया गया, इस मौके प नीजी घराने को बेच कर एकठे मुनाफा कमाने के चकर में पड़ी हुई है, उसका इलादा भारी भरकम कमीशन खाने का भी है, एस सवसर पर खंडी अध्यक्ष, सैथपूर, अनुराक सिंग, साहयक अभियंता शत्रुगन यादो, अमित कुमार, अभिशेक राय, मिठाई करंडा पुलिस ने शरिवार की सुबे दीनापूर चटी से करीब 300 मीटर आगे जमनिया मार्ग पर सूपरवाइजर को गोली मारने वाले आरोपी को गिरफतार कर लिया, इस सम्मंद में थाना प्रभारी निरिक्षक आजयक कुमार पांडे ने बताय कि बीते गोरकपूर के रहने वाले प्राइवेट कमपनी के सूपरवाइजर उपरेंद्र मौरिया कोचोरा में किराना के मकान में रहता था, अब्दुलहमान उर्फ गबर द्वारा गोली मार कर उसे घायल कर दिया गया था, उकचार के लिए घायल को वारना सी ले जाय गया था, इस मामले में घा अब्युक्त एक 32 बोर का पिस्टल और एक खोखा कार्तूस बरामत किया गया, बताया गया कि संबंदित धाराओं में अभ्युक्त अब्दुलहमान का चालान कर जेल फेज दिया गया है, गिरफतार करने वाले टीम में उपने रिक्षक राम बाबु सिंग, कॉंस्टेबल नागेंद्र कुमार, कॉंस्टेबल संजेपाल और कॉंस्टेबल प्रमोद कुमार शामिल थे। आने वाले प्रिवतों के साथ अच्छा व्यवहाद करें। दोनों पक्षों की बात सुनी जाए, इसके बाद जुलादिकारी तथा पुलिस अधिक्षक ने थाना परसर में रख रखाओ और सफाई को देखकर थाने के पुलिस कर्मियों की पीट भी थप थप थपाई। उनसे कहा कि साफा जिले पर पहुँच गया है, जल्द ही यहां विजवा कर आप सभी के बीच बटवा दिया जाएगा। इस मौके पर शेतरा धिकारी विनए गौतम से भी पुलिस अधिक्षक ने कानून व्यवस्था को लेकर गुफ्ट गुख की, स्पी ने कासिमाबाद थाने का भी निरिक्षण किया, व्यवस्था से संतोष जताया। गाजिपूर के ऐसी और भी खबरों के लिए हमारे यूटीव चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर तबाएं।